कम्प्यूटर सहस्थान के डारेक्टर के साथ हुए मारपीट के मामले में बढ़हरिया पुलीस ने दर्ज की प्रात्मी की 24 गंटे बाद भी नहीं हुई आरोपियों की गिराफ्तारी कम्प्यूटर सहस्थान के डारेक्टर के साथ हुए मारपिट के मामले में बढ़हरिया पूलीस ने प्राथमी की दर्ज कर ली है लेकिन 24 गंटे बीज जाने के बाद भी उन आरोपियों की गिराफ्तारी अभी तक नहीं हो पाई है बीदितों की 17 अप्रेल को कम्प्यूटर सहस्थान के संचालक परवीन कुमार के साथ मारपिट किया गया था जिसके बाद से परवीन कुमार ने बढ़हरिया थाना को आवेदन देकर आरोपियों की गिराफ्तारी की मांग किये थे लेकिन 24 गंटे बीद जाने के बाद भी पुलिस ने गिराफ्तार नहीं कर पाई है आए सुनाते हैं इस संबंद में क्या कर रहे हैं पिडित परवीन कुमार अभी तक सीफ एफ आयार दर्ज किया गया है और एक भी आरोपित की गिराफ्तारी नहीं हुए आरोपित मेरे सामने से आ रहे हैं जा रहे हैं हमको हमेसा डर बना हुआ है मेरे साथ कभी भी वो लोग कुछ भी कर सकते हैं यह सुचना बढ़रीय थाना को दुबारा अब लिए या नहीं है नहीं हम तो मीडिया के माधियम से हर चीज दे रहे हैं बता रहे हैं कि उन सब को गिरभ तारी किया जाए हमको जान की खत्रा है लेकिन परसासन अभी तक हमसे एक बार भी मिलने भी नहीं आई नहीं तक नह समयों की लोग का एक बहुत मजबूत संगर्थम था सिक्षक अन्यान का कोचींन संथानों का क्या इनके द्वारा यह लोग इसमें में सहयोग नहीं कर रहे हैं ये लोग भी मेरे साथ कोई सांथ में नहीं आयि कोई हमसे मिलने आया मिलने याउल ले कोई हाल तक भी. हम प्रविशनि कोई सस्थाना और आप मामले में इसके मामले में व्यक्त, कर रहा हैं, आपका केस्स New statute जी मेरा केस नमर जो है 1772 अब आवेदन किस दिन दिये थे बढ़ारी सान के जल से जल उन सब की गिरफतारी हो और गिरफतारी में देरी होगी तो फिर आप क्या करेंगे गिरफतारी में देरी होने से हम बर्य पददी कारी से मीलेंगे और जल से जल गिरफतार करने की मांग करेंगे आपका परीचर जी मेरा परचर परवीन कुमार सिंग निदेशक सांतिय जी बढ़ा लिया